सो मेरे प्यारे बच्चा party, once again welcome to Sachin sir physics, the finest and easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in इश्क मोहब्बत with physics. So बच्चा आप देख रहे हैं ब्रह्मास्त्र, एंड ये ब्रह्मास्त्र की सीरीज में हमने आपको पहले पूरा कॉन्सेप्ट सिखाया और अब मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन सीबीएसई पूछती है। देखिए इजी क्वेश्चन जो होगा वो हर कोई कर लेगा, लेकिन एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन सीबीएसई जब पूछती है तो उन क्वेश्चंस को करने का डील किस तरीके से होना चाहिए, क्या माइंडसेट होना चाहिए, वो इस वीडियो में आप सीखेंगे। बच्चा ये वीडियो आप देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं फॉर क्वेश्चन प्रैक्टिस, आपने इससे पहले दबंग सीरीज, चाणक्य सीरीज देखी है या ब्रह्मास्त्र का जो कॉन्सेप्चुअल वीडियो आया मॉर्निंग में वो अगर आपने देखा है तो ये आपको बहुत मजा देगा, आपको कॉन्फिडेंस नेक्स्ट लेवल पर जाएगा। आप अगर अपनी प्रिपरेशन को 90% वाले पर लेकर जा रहे हैं कि मुझे 70 में से 65 प्लस मार्क्स चाहिए, then this video is for you. And वो बच्चे जो पूरे साल कुछ पढ़े नहीं हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप मॉर्निंग का कॉन्सेप्चुअल वीडियो भी देख करके फिर ये देखोगे तो ये आपको बेहतर रिजल्ट देगा। बच्चा ईमानदारी से पहले कॉन्सेप्ट सीखें फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें। Years of experience went through lot of sample papers, जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा प्रचलित किताबें हैं जो बच्चों को बहुत ज़्यादा रोमांचित करती हैं देखने के लिए कि हाँ यहाँ से जो है सीबीएसई सवाल पूछती है। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये फितूर होता है कि क्या सीबीएसई जो होता है किसी इस पर्टिकुलर प्रकाशन की मैं किताब खरीद लूँ और वहाँ से सवाल आता है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, लेकिन कुछ किताबें ऐसी हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखते हुए दिमाग लगाती है कि हाँ इस तरीके का क्वेश्चन आता है। तो मैंने भी कुछ ऐसा ही किया बच्चा, मैं कोई किताब नहीं हूँ, लेकिन आप लोग के प्यार और सपोर्ट से, ईश्वर की कृपा से इतने सालों का जो अनुभव है कि सीबीएसई का ये लेवल है फॉर फॉर दिस चैप्टर, तो मैंने वैसा जो है क्वेश्चन डिजाइन किया है। एमसीक्यू भी रखा है, असर्शन रीजन भी रखा है, केस स्टडी भी रखा, लेकिन <clears throat> क्योंकि ब्रह्मास्त्र सीरीज है तो ब्रह्मास्त्र मैंने आपको पहले दूसरे तीसरे चैप्टर को कराया कॉन्सेप्ट, तो यहाँ हम चैप्टर वन टू थ्री ही कंप्लीट करेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर फोर टू सेवन, फिर एट नाइन टेन, फिर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन एंड फोर्टीन। तो आप भी इसी तरीके के सीक्वेंस को फॉलो करें। क्लास में जो भी पढ़ेंगे उसका नोट्स TELEGRAM पर मिल जाएगा, तो TELEGRAM को ज्वाइन करना ना भूलें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अब बच्चा एकदम शांति से खूबसूरत सी पानी की बोतल लेकर के बैठ जाइए, सवाल देखिए और मेरे साथ इसको सॉल्व करने का अप्रोच सीखिए। Physics के साथ आपको इश्क मोहब्बत पक्का होगा, फेल कोई भी नहीं होगा। अगर आप तुम ईमानदारी से ब्रह्मास्त्र सीरीज करके जा रहे हो तो आपको कोई फेल नहीं कर सकता, बाबा एसएसपी की गारंटी है। तो चलिए आपके सामने पहला सवाल आ चुका है बच्चा, एंड इस क्वेश्चन में देखिए क्या दिया है। Two charge each equal to small q are kept at x is equal to minus a and x is equal to a. तो एक आपका माइनस क्यू चार्ज है और एक आपका प्लस क्यू चार्ज है, जो कि सॉरी माइनस ए यानी कि ये ओरिजिन हुआ, ये आपका माइनस ए और ये आपका प्लस ए ऐसा रखा हुआ है।
एक्स एक्सिस पर a particle of mass m and charge q naught are q by two is placed at the origin. तो यहाँ पर एक चार्ज क्यू नॉट रखा हुआ है और two charges each equal to q. तो यहाँ पर भी क्यू समझिए, यहाँ पर भी क्यू समझिए। देखिए सवाल पढ़ा, उसके बाद डायग्राम बनाया, फिर मैं आगे जा रहा हूँ, है ना। आप physics को रट नहीं सकते बच्चा। प्लेस्ड एट द ओरिजिन, तो ओरिजिन पे रख दिया, और ये क्यू बाई टू है, I guess, yes Q by two है, ठीक है। If a charge Q naught, यानी यहाँ जो Q naught था Q by two, is given a small displacement y. Y अगर ये एक्सिस है तो ये y हुआ, यहाँ पर हम इसको डिस्प्लेसमेंट दे रहे हैं y, और y की कीमत भी जो है वो a से काफ़ी छोटी है, मतलब अगर a मीटर में है तो ये माइक्रोमीटर में, ऐसा समझिए, ऐसा क्वेश्चन का डिमांड ही है। तो सवाल बोलता है कि the net force acting on the particle is proportional to, मतलब इस पार्टिकल पर जो कि क्यू नॉट था, नेट फोर्स कितना लगा। अब कॉन्सेप्ट आपको सिखाया गया बच्चा, जब भी आपको नेट फोर्स निकालना होता है तो आपको ये देखना होता है कि कितने लोग उसको मार रहे हैं। तो ये मारेगा तो इसका डायरेक्शन यहाँ चला जाएगा, और इसको ये मारेगा तो ये डायरेक्शन यहाँ चला जाएगा। सर ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज दोनों ही चार्जेस इसको रिपेल करेंगे ऐसे, बिकॉज बोथ आर पॉजिटिव. और जाहिर सी बात है कि यहाँ पर एक एंगल बनेगा, यहाँ पर भी एंगल बनेगा। अब ये आपका एफ है तो ये आपका एफ कॉस थीटा हुआ, ये आपका एफ है तो बच्चा ये भी एफ कॉस थीटा हुआ। जिस तरफ थीटा होता है बच्चा वो हमेशा कॉस थीटा होता है और उसके अगेंस्ट वाला क्या होता है, साइन थीटा होता है। जहां पर कोण बने वो कॉस थीटा कंपोनेंट ही होगा, इसे ऐसे याद रखेंगे तो कभी गलती नहीं होगी। अब आप देख सकते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर टू एफ कॉस थीटा आया और यहाँ पर एफ साइन थीटा आया और यहाँ पर भी एफ साइन थीटा आया। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर नेट फोर्स बचा कौन, टू एफ कॉस थीटा। तो जल्दी से हम इसको देख लेते हैं। एफ का formula K Q Q naught upon में डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हुआ ना, आर स्क्वायर जो लिखते हैं, ये डिस्टेंस किसके बराबर है, पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से y square plus a square under root में, बट हट जाएगा, इनटू कॉस थीटा। अगर ये थीटा है तो ये थीटा है, तो कॉस थीटा की वैल्यू हुई y divided by this, cos theta बराबर बेस अपॉन एडजेसेंट, तो y अपॉन में y square plus a square की पावर में वन अपॉन टू। अब मुझे खाली इतना देखना है कि फोर्स किसके प्रोपोर्शनल में है, चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है। आप इतना समझिए बच्चा कि क्वेश्चन में कह रहा था y ग्रेटर ग्रेटर देन a, कहाँ गया जी, ये रहा, लेस लेस देन a, मतलब y की जो वैल्यू है a से बहुत छोटी है, है ना। तो हम ये वाले y को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, इस वाले y को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो ऊपर बचा a क्यूब, लेकिन यहाँ y है ही, तो ना k पे डिपेंड करेगा बिकॉज k कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है और a भी कांस्टेंट ही है। Y आपका डिस्प्लेसमेंट था, वो कुछ भी हो सकता था। तो बेसिकली आपका जो एफ नेट है वो प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, y। तो आपका आंसर क्या आएगा, y।
आया समझ में? ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत इंटरेस्टिंग है, सारे क्वेश्चंस बहुत कॉन्सेप्चुअल लिए हैं मैंने, ताकि थ्योरी और फिर थियरी जो आपको अलग से वीडियो में मैंने पढ़ाया और उसके बाद आप ये जब वीडियोस देखेंगे आपको physics के साथ प्यार होगा, आपको लगेगा यार ये इंसान पहले क्यों नहीं मिला। ठीक, चलिए अब कहता है इन फिगर टू पॉजिटिव चार्जेस, थोड़ा डायग्राम आपको ब्लर दिख रहा होगा तो मैं आपको सही करके दिखाता हूँ। पॉजिटिव चार्जेस यहाँ Q1 है और यहाँ पर आपका Q2 है, कलर हम लोग नीला ले लेते हैं। चलिए ये हो गया Q2, figure two positive charges Q2 and Q3 fixed along the y axis, fixed along the y axis गलत लिया मैंने, ये Q2 है और ये Q3 है, ये Q2 है और ये आपका Q3 है। ठीक है, exert a net electric force in the positive x direction on a charge Q1 fixed along the x axis। तो x axis पर एक चार्ज है Q1, इसके ऊपर फोर्स लगाता है। If a positive charge capital Q is added at x comma zero, देखो पहले ये दोनों ना इस पर फोर्स लगाते हैं। आप खुद सोचो, अभी कॉन्सेप्ट सिखाया आपको कि इस पर ये फोर्स लगा रहा है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो ये जो पॉजिटिव है ना इसको क्या बोलेगा, ए तू अट्रैक्ट मत हो मेरे से क्योंकि मैं भी पॉजिटिव मैं भी पॉजिटिव, भाग यहाँ से। तो ये बेचारा ऐसे आ जाएगा। हम जिस पर फोर्स देखते हैं हमेशा वही मूव कर सकता है। इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ये इसके तरफ जाए या इससे दूर हो। इसके तरफ जा नहीं सकता, क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव पॉजिटिव नहीं है, दोनों पॉजिटिव, तो रिपेल होगा, रिपेल होगा, ये इधर जाएगा, ये इधर जाता, बट इसकी वजह से इस पर देख रहे हैं इसलिए इधर, और ये इसको क्या बोलेगा, ए भाग यहाँ से क्योंकि मैं भी पॉजिटिव हूँ। तो इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ आया, इस तरफ आया। आई बात समझ में? ठीक है। क्वेश्चन में कहता है कि अगर इसी पर मैं एक और रख दूं चार्ज यहाँ पर, तो ये भी तो मारेगा इसको, तो ये भी इसको क्या बोलेगा, ये भाग यहाँ से। तो अल्टीमेटली ये जो चार्ज एक्सपीरियंस फोर्स करेगा कहाँ पर, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। तो आपका आंसर है cell point along the negative x axis, है ना। तो ये कूलम्स लॉ के बड़े ही कॉन्सेप्चुअल सवाल हो गए, अच्छे सवाल हो गए। अगला प्रश्न है identify the wrong statement in the following Coulomb's law correctly described as the electric force that. तो पहला ऑप्शन है binds the electron of an atom to its nucleus. पहला ही बच्चा गलत स्टेटमेंट है, वही हमारा सही जवाब है, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियर फोर्स होता है जो प्रोटॉन और किसको रखता है, न्यूक्लियन को रखता है। अब यहां बोलता है binds the electrons of an atom to its nucleus, नहीं, ये आपका स्टेटमेंट गलत हो गया। Binds the protons and neutrons in the nuclear nucleus of an atom. दिमाग के साथ आपके खेल रहा हूं मैं, थोड़ा सोच समझ करके जवाब दीजिएगा बच्चा लोग, है ना। मास्टरवा जो है आपका बाबा एसएसपी खेलता बहुत है बच्चों के साथ, <laughs> ताकि आप गलतियां कर करके सीखें। इसको पढ़िए अच्छे से। Binds the electron of an atom to its nucleus. Nucleus में कौन होता है, पॉजिटिव नेगेटिव होता है, और इलेक्ट्रॉन यहाँ होता है। हाँ, इनके बीच में कुलम्बियन फोर्स होता है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये हमारा स्टेटमेंट गलत नहीं है, इसलिए हमारा आंसर नहीं हुआ। डिस्क्राइब द क्या बोलता है, रॉन्ग स्टेटमेंट। दूसरा पढ़िए, binds the proton and neutron, ये गलत हुआ।
क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बांध कर रखता है न्यूक्लियर फोर्स। ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यहाँ मैंने माइनस बोला था, गलत है, ये न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है। तो इसको इसको बांध के रखने वाला फोर्स कौन सा है? न्यूक्लियर फोर्स। मतलब ये स्टेटमेंट गलत है और यही हमारा सही जवाब है। आई समझ में कि नहीं बच्चा बात? ठीक, नंबर फोर पर आइए, second chapter, two thin wire rings each having a radius capital R. देखिए तो एक कैपिटल आर लिया, दूसरा भी ले लिया कैपिटल आर। इसको ऐसे क्यों बनाया? आगे की line, are placed at a distance of D apart, इनके बीच की दूरी जो है डी है। देयर एक्सिस कोइंसाइडिंग, इनके एक्सिस देखिए कोइंसाइड है, मतलब एक रिंग ऐसी है दूसरी रिंग ऐसी है, तो इनके एक्सिस कोइंसाइड कर रहा है। अच्छा क्या कहता है, दोनों पर चार्ज पॉजिटिव क्यू है और इस पर नेगेटिव क्यू चार्ज है। The potential difference between the charges of the two ring is, दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, लेकिन कहाँ बोल रहा है, बिटवीन द चार्जेस। तो ये एक चार्ज, ये एक चार्ज, यहां पर आ जाओ, ये डिस्टेंस डी बाई टू हुआ, ये डिस्टेंस भी डी बाई टू हुआ। फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू अपॉन में आर डी बाई टू माइनस में K Q upon D by two. हालांकि प्लस होता है लेकिन चार्ज आपका माइनस है, कट गया, आंसर जीरो। अधिकांशतः एमसीक्यूज तुक्का नहीं मारे, अधिकांशतः एमसीक्यू जिसमें ऐसे प्रश्न होते हैं तो उसमें आंसर बहुत छोटा होता है, जीरो आंसर है, क्यों आया मैंने आपको वो भी एक्सप्लेन कर दिया। चलिए, equipotentials at a great distance from a collection of the charges, बहुत सारे चार्जेस हैं। ग्रेट डिस्टेंस मतलब यहां से समझ लीजिए एक किलोमीटर, अच्छा डिस्टेंस। तो जब आप यहां से एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर जाएंगे, then this collection of the charges will behave like a single positive charge. और सिंगल पॉजिटिव चार्ज का जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है वो जस्ट लाइक स्फीयर होता है। तो वहां से आर जितने डिस्टेंस पर स्फीयर के सारे पॉइंट पर पोटेंशियल आपका सेम होगा, इसलिए आंसर क्या आएगा, स्फीयर। ठीक, चलो हर बार जब नया सवाल आए बच्चा इतना अच्छे से आप, ये सब हमने आपको थियरी में पढ़ा है फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल पर, ब्रह्मास्त्र सीरीज में, चाणक्य सीरीज में, दबंग सीरीज में। तो दबंग में तो लाइन बाय लाइन है बच्चा, इतना बेहतरीन कंटेंट आपको वाईटी पर कहीं मिलेगा ही नहीं, है ना। उसी के लिए लोग सब्सक्रिप्शन और चार्जेस लेते हैं, बट बाबा एसएसपी ने आपके लिए हर चीज़ फ्री रखी है बच्चा। चलिए, work done to move a charge along an equipotential from A to B, ये क्लास में सिखाया था कि अगर ए से बी पर जाना है तो वर्क डन आपका इंटीग्रेशन माइनस में E dot D L, A से बी पर जाना, जिस पर जाते हैं ना वो हमेशा टॉप पर होता है। असलियत में वर्क डन ही चेंज इन पोटेंशियल होता है और, uh, क्यू इंटू डेल्टा वी।
तो जिस पर हम जाते हैं वो हमेशा टॉप पर होता है। माइनस डायरेक्ट फॉर्मूला ही है ये, must be defined as minus A to B E dot D L, it's a direct formula. Two resistor R one and R two of four ohm and six ohm are connected in parallel across a battery. तो बैटरी के साथ कनेक्टेड है, एक आपका फोर है और दूसरा आपका सिक्स है। देखिए एमसीक्यू में इतना समय नहीं होना चाहिए डायग्राम बनाने का, बट मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि आप सोचे कैसे। तो ये किसी बैटरी के साथ ऐसे कनेक्टेड है, वी वोल्टेज की बैटरी के साथ। The ratio of power dissipated in them P one to P two. अब इसमें जो डिसिपेट होगा because both are in parallel तो वी स्क्वायर बाई आर, इसमें जो होगा वो भी होगा V square by R, because both are in parallel the voltage will be same, यानी पी वन अपॉन में P two, one upon V square by R one and then V square by R two, that means R two upon में आर वन, यानी सिक्स बाई फोर यानी three by two is the correct answer. आया समझ में? ठीक है बच्चा, मजा आ रहा है बच्चा तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिख देना। <coughs> आठवां सवाल, consider a simple circuit shown in figure. इसका सर्किट डायग्राम मैं बना देता हूँ, बहुत अच्छा एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से उठाया मैंने, बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे अच्छे सवाल जो है मैंने उठाए हैं, कुछ बुक से उठाए हैं, कुछ कोई जगह से उठाए हैं, ताकि क्या है कि आपको हर तरह का क्वेश्चन का कलेक्शन मिल जाए ऐसा। और फिर यहाँ पर एक बैटरी भी है वी वोल्टेज की, और उसके साथ एक इंटरनल रेजिस्टेंस है यहाँ पर कुछ इस तरीके का। अब यहाँ पर बोलता क्या है बच्चा कि internal resistance of the battery R, R जो है ना वो less less than capital R है, मतलब कि अगर ये 10 ओम है, ये आपका 0.1 है, काफ़ी छोटा हो गया 10 के कम, या इसको आप 100 मान लीजिए, अब बहुत छोटा हो गया, फुलफिल हो रहा है condition. And then less than R naught, मतलब ये 100 है ना, तो इसको आप 90 मान लीजिए, और ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है, वेरी करता है, लिखा भी आर नॉट टू इन्फिनिटी, कितना भी बढ़ सकता है। तो इसमें से क्या सही होगा? पहला, potential drop across A B is nearly constant as R dash is varied. नहीं, अगर ये वेरी करेगा तो यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस यही ए बी है, यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट नहीं हो सकता, ये चेंज होगा तो पोटेंशियल डिफरेंस भी चेंज होगा, बिकॉज वी बराबर क्या होता है, आई आर होता है। आए कि नहीं समझ में? दूसरा, current through R dash is nearly a constant as R dash is varied. Constant हो ही नहीं सकता क्योंकि आर डैश यानी कि ये आर नॉट डैश वेरी कर रहा है। Current depend sensitively on R dash, सब पे डिपेंड करेगा करंट, सिर्फ इसी पर डिपेंड थोड़ी ना करेगा भाई। मैं इसको चेंज करूंगा तो वैल्यू चेंज हो जाएगी, so it will not depends only this, एक ही चीज पर। Okay, I is greater और equal than V upon small R plus capital R. क्या हमारा करंट यही होगा?
यहाँ से जाने वाली जो करंट है वो है I बराबर V अपॉन इनका रेजिस्टेंस। अब इसका रेजिस्टेंस देखिए, क्योंकि दोनों पैरेलल में है, अब पैरेलल में जो छोटा होता है उसकी वैल्यू इससे भी छोटी आती है, मतलब कि ऑलमोस्ट ये अगर आंसर ये 90 है, या आप मैंने गलत ले लिया शायद, R less less R less than होना चाहिए था ना, तो इसको मुझे 110 करना चाहिए। हाँ, तो अब मेरा जो आंसर है वो इससे भी छोटा आएगा, बिकॉज ये पैरेलल है। पैरेलल में जो हम सबसे छोटा रेजिस्टेंस लगाते हैं हमारा आंसर उससे भी छोटा आता है। If you want to understand this, just do one practice question. 2 ohm and 3 ohm both are connected in parallel. What is the final answer? You will see 3 into 6 upon 5. See the result, it is 1 point something. Your answer is less than the smallest resistance you are using in the parallel circuit. मतलब जो आपका रेजिस्टेंस ओवरऑल आ रहा है वो सबसे छोटे रेजिस्टेंस से भी कम आएगा। तो इसका ओवरऑल आंसर इन दोनों में छोटा कौन है? ये है। ये आपका 100 था, ये आपका कितना था? ये मैं क्या बार बार कर रहा हूँ, R less than R naught, इसको 90 समझिए। चलिए, और ये आपका 100 है, हाँ, तो इसका आंसर 90 से भी कम आएगा, मतलब ऑलमोस्ट 90 के आसपास समझ करके रखो। तो इसका पूरा answer R and then plus R, तो आर प्लस आर, यही आपका सही जवाब है। थोड़ा लॉजिक की जरूरत है, थोड़े कॉन्सेप्ट की जरूरत है, करंट कैसे निकालते हैं। अब आप इसको रट नहीं सकते। सो मैं हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करूंगा उन तमाम बच्चों से जो सिर्फ physics को रट रहे हैं, बाबू प्लीज़ रटो मत, अभी भी आपके पास एग्जाम से पहले का समय है। इतना भी अगर आप याद करके जाएंगे ना, आपके आराम से 40 मार्क्स तक आ सकते हैं। जो पूरे साल नहीं पढ़े हैं इतना करके जाइए, जैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे मैं सिखा रहा हूँ, ताकि ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाए तो आप दिमाग लगा सके। ठीक है। <coughs> अगला प्रश्न, in a western bridge 3 resistance P Q R are connected in 3 arms. यहाँ आपका पी होता है, यहाँ आपका क्यू होता है, यहाँ आर होता है और यहाँ एस होता है। ऐसा connected in series, S one and S two connected in series. चौथे आर्म में ना यहाँ पर कौन कनेक्टेड है? एस वन और एस टू किस में कनेक्टेड है? सीरीज में कनेक्टेड है। तो यहाँ S one plus S two हो गया, तो सिंपल है, पी अपॉन में Q is equal to R upon S one plus में एस टू। आंसर देखिए, ये रहा, ये रहा ऑप्शन नंबर 1। तो R one upon R two is equal to R three by R four था। R one and R two basically P upon Q के जगह पर है, आर थ्री हो गया और ये हो गया, दैट्स इट। चलो बच्चा next question. A positively charged particle moving due east enters a region of uniform magnetic field directly vertically upward. Okay, तो मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टली अपवर्ड है, ऐसा है आपका मैग्नेटिक फील्ड, और हमारा चार्ज पार्टिकल ना ईस्ट डायरेक्शन में चल रहा है ऐसे। तो देखो दोनों के बीच में कोण कितना हो गया, 90 डिग्री। अगर आपने ब्रह्मास्त्र का क्लास देखा है तो मैंने इसमें लिखवाया था कि जब भी चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री पर घुसता है, by making an angle 90 degree with the magnetic field, नाचने लग जाता है। दिस मीन्स वो सर्कुलर मोशन करने लग जाता है। कौन सा ऑप्शन है? Option number D, move in a circular path with uniform speed.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सीबीएसई बोर्ड में भी आ चुका है। अच्छा, सीबीएसई बोर्ड से याद आया, 2012 से लेकर के 2022 तक का जितना भी आपका सीबीएसई का पेपर है बच्चा, अगर वो बच्चे जो बढ़िया से अपना प्रिपरेशन किए हुए हैं तो मैं ये कहूँगा और सारे बच्चों को कहूँगा, इसका प्लेलिस्ट जो है हमने बना करके ऑलरेडी रखा है बच्चा, सारा प्योर कंटेंट रिकॉर्डिंग भी है, प्लस लाइव क्लासेस की रिकॉर्डिंग है, फ्री है, आपको खाली चैनल के प्लेलिस्ट को टटोलना है, ज़रूर ये भी देख लीजिएगा, बराबर। तो जो आपके लिए मददगार हो सकता है वो सब मैंने चैनल पर डाला हुआ है, आप ज़रूर देखना, टाइम स्पेंड करना, अच्छा खासा समय आपके पास physics के पहले। <coughs> तो long straight wire radius A, तो ये वायर लीजिए, इसका रेडियस ए लीजिए, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं sir. Carries a steady current I, अब इसमें से जो करंट चल रही है वो आपकी क्या है, आई है, ठीक है। The current is uniformly distributed, current uniformly distributed across its cross section. The ratio of the magnetic field at 2A is 2. Just a second, यहाँ पर हमको लगता है यहाँ 2A and A by 2 is, ये गलत से टाइप हुआ है बच्चा, टीम बहुत छोटी है बट पूरी कोशिश करते हैं आपको अच्छे से बताएँ। तो ऐसा बोल रहा है कि आप ना 2A डिस्टेंस पर जाओ, यहाँ से आपका जो आर है वो 2A डिस्टेंस पर जाओ, इसको आर वन समझो, और जो दूसरा आपका आर टू है वो आपका ए बाई टू है। तो बताओ क्या होगा। अब यहाँ पर फॉर्मूला इंटरेस्टिंग है, टू ए डिस्टेंस मतलब आप आउटसाइड चले गए, और आउटसाइड के लिए फॉर्मूला होता है म्यू नॉट आई अपॉन में two pi r which is two A, और दूसरे में बच्चा आप अंदर हैं, it is A by two, इसका फॉर्मूला होता है mu naught I R one, यानी कि यही आर वन मतलब distance R, mu naught I small R, small R आपका ए बाई टू है, अपॉन टू पाई ए, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ये टू नीचे आएगा तो ये फोर पाई ए ही हो जाएगा, इसके जैसा ही हो जाएगा, तो दोनों सेम हो गए ना, नहीं समझे भाई? फिर से देखिए, ये जो डिस्टेंस है नीचे आएगा तो ये आपका फोर पाई ए ही हो जाएगा, तो दोनों सेम हो गए फोर पाई, तो आपका आंसर कितना हो गया रेशियो का, वन। क्लियर, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। An electron is projected with uniform velocity along the axis of current carrying long solenoid. Which of the following is true? अब जो इलेक्ट्रॉन है वो सोलेनॉइड के कहाँ से पास हो रहा है? Electron is projected with uniform velocity along the axis of current carrying solenoid. हाँ, तो बच्चा सोलेनॉइड के अंदर से ऐसे पास हो रहा है एक्सिस से, तो यहाँ तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसी होती है पैरेलल। अब सोचिए इलेक्ट्रॉन भी मैग्नेटिक फील्ड के साथ पैरेलल ही घुस गया। <laughs> अगर इलेक्ट्रॉन मैग्नेटिक फील्ड के साथ पैरेलल घुस गया, मतलब इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल कितना बना, जीरो डिग्री, तो फोर्स कितना होता है, Q V B sine zero, sine zero की कीमत कितनी होती है, जीरो। हमारा फोर्स कितना हुआ, zero. So net force on, uh, the electron is zero, that's why it will go straight, straight चला जाएगा। भाई मैं सीधा जा रहा हूँ, मुझे कोई आके मारता नहीं तो मैं सीधा ही चला जाऊँ, मुझे आके कोई मारेगा तो मेरा पाथ डेविएट हो जाएगा। So there is no magnetic force because there is no angle, sine zero zero, that's why कुछ नहीं हुआ। चलिए अब हम तेरह से सोलह नंबर क्या देखेंगे, असर्शन रीजन। आइए बच्चा, असर्शन रीजन भी आपके एग्जाम में है। तो पूरा पेपर जो हम करा रहे हैं ना यहाँ पर, वो पूरा जैसा CBSE का लेवल है वैसे करा रहे हैं कि आज का ये जो क्वेश्चन प्रैक्टिस आप कर रहे हो चैप्टर वन टू थ्री पर बेस्ड है। Electri-, electron move away from a region of lower potential to region of higher potential. अच्छा, क्या इलेक्ट्रॉन लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल पर भागता है? जी हाँ, माइनस से रिपेल होकर के प्लस की तरफ भागता है। ये आपका असर्शन बिल्कुल ट्रू है। False reason, sorry, an electron has a negative charge. हाँ सही भी रीजन है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, इसीलिए ये माइनस से प्लस की तरफ ऐसे भागता है, from lower potential to higher potential. So both are correct and the reason is the correct explanation of option number A. Assertion reason बिल्कुल सवाल ऐसे ही करना होता है। असर्शन सही है, रीजन का स्टेटमेंट भी सही है इंडिविजुअली, और ऊपर से रीजन असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो option number A is the right answer. All right, next question, if the distance between the parallel plate of capacitor is half, यानी कि अगर हम कैपेसिटेंस का फॉर्मूला देखें, इसको आधा करें तो हमारा कैपेसिटेंस क्या हो गया, टू, टू टाइम्स हो गया, कैपेसिटेंस टू टाइम्स हो गया, ये थ्री टाइम्स बोल रहा है तो असर्शन तो गलत हो गया, पहले ही गलत हो गया। Capacity of capacitor doesn't depend upon the nature of the material. <clears throat> फिर से, if the distance between the parallel plates of capacitor is half and the dielectric question, अरे यार मैंने क्वेश्चन पूरा पढ़ा नहीं, sorry, dielectric constant is three times, then the capacitance becomes six times. ये सही है, मेरी गलती है क्योंकि फॉर्मूला ऐसा होता है, अगर हम कैपेसिटर के दो प्लेटों के बीच में डाइइलेक्ट्रिक स्लैब डाल दें तो वो के टाइम्स बढ़ जाता है, ये डी बाई टू है, ये ऑलरेडी कितना है थ्री, हाँ तो सिक्स टाइम्स, यानी कैपेसिटेंस जो हो गया नया वाला वो पहले के कंपैरिजन में छः गुना है। असर्शन सही है बट रीजन जो है फॉल्स है। कैपेसिटर के दो प्लेटों के बीच में मटेरियल के नेचर पर बिल्कुल डिपेंड करता है, कैपिटल के पर, कैपिटल के जितना ज़्यादा होगा कैपेसिटेंस भी बच्चा उतना ही ज़्यादा होगा, समझ में आया कि नहीं? तो हमारा कैपेसिटेंस बिल्कुल डिपेंड करता है, तो रीजन का स्टेटमेंट गलत है और असर्शन सही है, यानी option number C is the right answer.
चलिए, in a simple battery circuit the point of the lowest potential is positive terminal of the battery. In the simple battery circuit the point of the lowest potential is positive terminal of the battery. Come on बच्चों, it's a wrong statement. The current flows towards the point of the higher potential as it does in such a circuit from negative to the positive terminal. I think this is also wrong. It's very easy to get the answer of it. We know that current direction is always from positive to negative. तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, इसलिए option number D was the right answer. Next है, the magnetic field produced by a current carrying solenoid is independent of its length and cross sectional area. क्या कहना चाहेंगे बच्चा, इसका आंसर दीजिए। अगर हम सोलेनॉइड के मैग्नेटिक फील्ड का formula देखें तो mu naught N I upon में एल। क्या लिखा है, magnetic field produced by a current carrying solenoid is independent of its length and cross section area. Cross section area से फ्री है, बट लेंथ पर जो है बच्चा वो डिपेंड यहाँ पर कर रहा है, आपको ऐसा लगेगा। लेकिन जो लॉन्ग सोलेनॉइड का formula होता है ना, उसमें हमको ये पूरा देखना पड़ता है, कैपिटल एन अपॉन एल। आपका सोलेनॉइड भले एक सेंटीमीटर का हो, उसमें पांच हजार टर्न्स होते हैं। उसमें क्या होता है, फाइव थाउजेंड टर्न्स होते हैं। आए कि नहीं समझ में? हाँ, तो ये एरिया पे डिपेंड नहीं करता है और उसके लेंथ पर भी डिपेंड नहीं करता है। ये बात बिल्कुल सही है, इसीलिए यहाँ पर आंसर क्या आएगा, assertion is right. The magnetic field inside the solenoid is uniform. सही है, हमने पढ़ा भी है कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर का ये जो गैप होता है उसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी होती है, यूनिफॉर्म होती है, राइट, एक स्ट्रेट लाइन में होता है, तो बिल्कुल सही है ये भी। लेकिन ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है भाई, क्योंकि ये आता है डेरिवेशन से और ये तो स्टेटमेंट हुआ <laughs> तो कहाँ से डिपेंड किया, इसलिए दोनों सही है लेकिन वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं हुआ। Yes, option number B is the right answer. चलिए अब हम सेक्शन बी में एंट्री मारते हैं, जहां पर दो मार्क्स के सवाल पूछे जाते हैं, पांच सवाल होते हैं। आइए, जहां पर भी थ्योरी होगा, जहां पर भी डेरिवेशन होगा, क्योंकि मैंने आपको सुबह के लेक्चर में करा दिया है, तो आप वहां पर जरूर याद रखिएगा कि ऐसे डेरिवेशंस ऐसे पूछे जाते हैं और इनको ऐसे करना होता है। हम ज़्यादातर फोकस न्यूमेरिकल्स पर करेंगे। गॉट द पॉइंट? चलो, two identical circular wire P and Q each of radius R and carrying current I are kept in perpendicular plane such that they have common center as shown in the figure. Figure मैं ड्रॉ करूंगा, टेंशन ना लीजिए। ये ऐसे है, इस तरीके से शक्तिमान की तरह, एक रिंग ऐसे है और एक रिंग ऐसे है, हो गया ना परपेंडिकुलर। एंगल यहाँ पर 90 डिग्री बन गया। दोनों का रेडियस बच्चा आर ही है, इसका भी रेडियस आर है और इसका भी रेडियस आर है, सवाल के स्टेटमेंट के हिसाब से। Find the magnitude and direction of the net magnetic field at the common center of the two coils. वाह, तो अगर दोनों में सेम करंट फ्लो हो रहा है, सेम करंट फ्लो हो रहा है क्या, कैरिंग द करंट, हाँ ठीक है, सेम करंट नहीं बोल रहा है। Common centre find the magnetude carrying current I, I ही बोल रहे हैं तो हम आई ले लेते हैं। इसमें से भी करंट आई चल रही है और इसमें से भी करंट आई चल रही है। देखो बहुत सिंपल है, नीचे वाला जो कि एक्स एक्सिस है फॉर एक्स कॉइल, फॉर्मूला क्या बनेगा, मेन तो फॉर्मूला ये बॉस, तो म्यू नॉट आई अपॉन में टू आर, यही होगा। Where will be the direction, see नीचे वाली रिंग ऐसी है, the current is passing in this way, so I have to put my right hand का four finger in the direction of, in the direction of current. Look at the thumb going upward. तो नीचे वाले की वजह से मिलने वाला जो डायरेक्शन है ऊपर की तरफ है, इसको मैं जे कैप ले लेता हूँ। एंड फॉर वाई कॉइल, ये वाली कॉइल, इसका भी फॉर्मूला वही बनेगा बिकॉज रिंग के सेंटर पर यही होता है। Now where will be the direction, अगर करंट ऐसे चल रहा है ऐसे, तो मैंने अपनी चार उंगलियों को रखा, थंब देखिए मेरे तरफ आ रहा है, ये माइनस आई कैप हुआ। अब ये वाला बी और ये वाले बी के बीच में एंगल 90 डिग्री है बिकॉज एक वाई एक्सेस में है और एक एक्स एक्सेस में है। इधर भी हो सकता है अगर मैं करंट ऐसे चलाता, ऐसे चलाता तो इधर क्या फर्क पड़ता है, एंगल 90 डिग्री है। तो जब दो वेक्टर्स के बीच में, बिकॉज दोनों ही वेक्टर हैं, के बीच में एंगल 90 डिग्री हो, तो जो रिजल्टेंट होता है बच्चा वो ऐसे ही निकलता है, बी वन का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर। ये इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स अगर आप भूल गए हैं तो इस तरीके से दो वेक्टर्स के बीच में एंगल पता हो तो we can find the magnetic field like this. So under root में ये भी सेम है, ये भी सेम है, टू बी का स्क्वायर अंडर रूट टू बी यानी कि म्यू नॉट आई अपॉन में टू आर, दैट्स इट। यही पूछा था, दो मार्क्स का ये आपका सवाल। ऐसे सवाल पूछे जाते हैं बच्चा। Use Kirchhoff rule to obtain conditions for the balance condition in Wheatstone bridge. मुझे बताना नहीं चाहिए लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ बिकॉज ये टोटल थियरी है जो कि हमने ब्रह्मास्त्र सीरीज में भी पढ़ा, चाणक्य नीति में भी पढ़ा, दबंग बैच में भी पढ़ा। सही है ना बच्चा लोग? तो अगर आप ट्रू एस एस पी एन हो, बाबा एस एस पी को दिल से मानते हो अपना बड़ा भाई, तो इस सवाल का जवाब अपनी नोटबुक में निकालो डेरिवेशन करके और कमेंट में जरूर कर देना यस बाबा मजा आ रहा है आपसे पढ़ के, एंड हमने जो है बाबा एस एस पी आपकी कथनानुसार इसका प्रश्न जरूर किया है। अगर आप सच्ची में किए हो, इस मिनट पर पहुंचे हो, तो sachin sir physics इंस्टाग्राम पर फोटो खींच करके टैग करना, भैया आपने जैसा बोला हमने किया। ये दो मार्क्स का सवाल।
हाँ, ये सवाल देखिए एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से उठाया, बहुत प्यारा सवाल है, आप विश्वास नहीं मानेंगे जेई में भी आ चुका है। सर क्या सीबीएसई के सवाल जेई में आते हैं? भाई साहब सीबीएसई से ही तो सब पैदा हुआ है, नीट और जे डबल ई, इसको अच्छा कर लेंगे तो सब अच्छा हो जाता है। Two cells of same EMF, same EMF, देख रहे हैं टर्मिनल्स, और ऐसा नहीं है कि हमने ये कॉन्सेप्ट को सिखाया है तो आपको बताया नहीं कि कैसे करते हैं। आप कभी भी हमारे वीडियो लेक्चर्स देखेंगे तो हम बच्चा इसी बात पर जोर देते हैं, कॉन्सेप्ट को समझो तो सवाल बनेगा। अब जिसने समझा होगा अभी समझ में आ जाएगा। दोनों सेल का टर्मिनल उल्टा है, रेजिस्टेंस अलग अलग है। देखो एक का आर वन है और दूसरे का आर टू है, मतलब इसका आर वन इसका R two, are connected in series to an external resistance capital R. Okay, what should be the value of capital R so that the potential difference across the terminals of the first cell becomes zero? इसके अक्रॉस मिलने वाली जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो जीरो है, ऐसा मैं नहीं कह रहा, क्वेश्चन का डिमांड कह रहा है, दो मार्क्स का सवाल है। Potential difference across the cell one is zero. Now what is the formula of potential difference across the cell? It is E minus में I R is equal to zero. अब ईएमएफ तो उसका ई ही है, आई क्या होगा? आई जो इस सर्किट से चल रही है, है ना, ये दोनों का डायरेक्शन देखो कैसा है। इस वाले ईएमएफ का करंट ऐसा चल रहा है, इस वाले का क्या हो रहा है, ऐसा चल रहा है। दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन में है बच्चा। तो दोनों ही जब अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, मे बी यहाँ पर एक छोटा सा करेक्शन है, क्योंकि अगर दोनों सेल अपोजिट डायरेक्शन में करंट चलाएँगे ना तो दोनों ही ईएमएफ को माइनस करना पड़ेगा, करंट बहेगा ही नहीं। लेकिन आंसर बहेगा ही नहीं ऐसा नहीं है, मतलब आंसर आया हुआ है। तो ये टर्मिनल्स को बच्चा ऐसा ही कर दीजिए ताकि करंट का डायरेक्शन क्या हो जाए, सेम हो जाए। और जब करंट का डायरेक्शन सेम हो जाता है तो हम गिवन सर्किट में जो बैटरी का वोल्टेज होता है उसको जोड़ देते हैं, मतलब E plus E two E upon में capital R plus R one plus R two. It's like I बराबर V by are voltage जोड़ा क्यों, करंट का डायरेक्शन सेम है, टर्मिनल अपोजिट किया क्वेश्चन बनाने के लिए, नहीं तो ये क्वेश्चन गलत है। मतलब क्वेश्चन सही है, जेईई मेंस में आया हुआ है, बट टर्मिनल ऐसा था, टेक्स्ट बुक में छो-, छोटा सा एरर है। आई के बराबर क्या हो गया, two E upon R plus R one plus R two and then R one equals to zero. ठीक है, सो ई बराबर two E R one upon capital R plus R one plus R two. E से ई मर गया, cross multiplication R plus R one plus R two is equal to R one, sorry two R one. So capital R बराबर two R one minus R one minus R two, यानी R one minus R two. हाँ मुझे याद था इसका आंसर यही आएगा, इसलिए मैंने टर्मिनल चेंज करवा दिया। अगर टर्मिनल ऐसा होता कि बोथ वेयर, making the currents in the opposite direction we should have subtract. अगर हम सब्ट्रैक्ट करने जाते तो यही जीरो हो जाता है, वी वन ई के बराबर आता, फिर क्वेश्चन ही गलत था, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। चलिए बीसवां सवाल, एक स्लैब है, material of dielectric constant K has the same area as that of the plate of the parallel plate capacitor but has the thickness d by two. So many times मैंने आपको बताया है कि कैपेसिटर के दो प्लेटों के बीच में हम जो स्लैब यूज करते हैं, अगर उसकी थिकनेस उतनी ना हो जितनी कि कैपेसिटर की प्लेटों की गैप हो, यहां थिकनेस देखो डी बाई टू है, डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर सकते हो आप ये कि टेक्स्ट बुक में लास्ट एग्जाम्पल है, उसको भी मैंने इसी फॉर्मूले से सॉल्व करके बताया है बच्चा। आपकी किताब में बड़ा कॉम्प्लिकेट करता है और हम <coughs> आपकी physics को आसान करने की कोशिश करते हैं। चलिए देखिए, तो सी बराबर A epsilon naught upon D minus T plus T by K. You have to use that equation when, when the thickness is less than the gap between the plates. Here the gap between the plate is D and it is actually D by 2. So we have to subtract. So D minus T, T यानी कि D by 2 plus D by 2 and then K. क्या है हमारे पास K की वैल्यू? कुछ नहीं है। तो A epsilon naught upon D में से आधा जाएगा तो D by 2 plus D by 2 and then K. Common ले सकते हैं। So 2A epsilon naught upon D 1 plus 1 upon K. और सॉल्व करना चाहोगे तो D by 2 तो ऊपर भेज दिया, तो ये आपका हो गया 2A epsilon naught capital K upon D K plus 1 हो गया। That's it, it's your final answer. It was from 2013. Deduce the expression for the electric field due to a system of two charges Q1 and Q2 with position vector R1 and R2. तो हमारे पास एक चार्ज है Q1, एक चार्ज है Q2 और इसका पोजीशन वेक्टर है R1, इसका पोजीशन वेक्टर है R2. At a point P having a position vector R, at a point P having a position vector R. अब ये वही बच्चा इसको डिराइव कर सकता है या छोटी सी बात है समझ सकता है जिसने कॉन्सेप्ट को जिया है। जिया जिया रे जिया रे जिया जिया रे जिया रे बच्चा देखो ध्यान से, किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है ना तो हमेशा देखिए कितने चार्जेस अवेलेबल हैं। दो चार्जेस अवेलेबल है मतलब दो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। तो हम यहाँ लिखेंगे electric field is equal to E one plus में ई टू। पूरी चर्चा वेक्टर पर रखते हैं। Now what is the formula of electric field? It is K Q upon में आर का स्क्वायर। लेकिन जिस पॉइंट पर हम निकाल रहे हैं उसके पोजीशन वेक्टर में से माइनस किया जाता है, इसीलिए हम यहां लिखेंगे आर माइनस में आर वन मॉड का cube and then R minus में आर।
plus K Q two upon vector R minus R two mod का cube and then vector R minus R two. A sir जी मालिक कहाँ से आया मालिक? देखो पढ़ता नहीं है तू लोग। इलेक्ट्रिक फील्ड का formula K Q upon R square होता है, लेकिन जैसे ही हम वेक्टर करते हैं तो यहाँ पर यूनिट वेक्टर आता है, right. Now what is this unit vector? Is vector upon magnitude. So when you put the value of r cap, your answer would be kq upon r cube and then vector. Again, ये जो वेक्टर है वो किसका है? P पॉइंट का वेक्टर है। मैं अगर Q1 की वजह से निकालूंगा तो नीचे r माइनस आर वन आएगा, जिसमें, जिस पर निकालते हैं उसमें से माइनस करते हैं। ये आप अपने आप से बार बार बोलिए, जिस पॉइंट पर निकालते हैं उसके पोजीशन वेक्टर में से माइनस करते हैं। तो ये आप दो लाइन लिखोगे, ये डायग्राम बना दोगे, एग्जामिनर दो मार्क्स आपको पक्का देगा। 2010 का सवाल है ये। आइए आप सेक्शन सी के सवाल करते हैं, यानी कि चैप्टर वन टू फोर में, चैप्टर वन टू थ्री में कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके सी सेक्शन में पूछे सकते हैं, यानी कि आपके तीन मार्क्स में सवाल पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर पहला जो बाई हमने लिया है क्वेश्चन वो है state Gauss law. Gauss law का स्टेटमेंट क्या है? तो गाउस लॉ का स्टेटमेंट है फॉर अ क्लोज लूप, बोल दूं क्योंकि थियरी है, for a close loop the algebraic sum of all the charges, रटना नहीं है, algebraic sum of all the charges, the ratio of algebraic sum of the charges to the epsilon naught is always equals to electric flux. For a close loop लिखना बहुत जरूरी है। फिर बी, अभी देखो ये बाईसवां सवाल तीन मार्क्स में, तो ये डेढ़ मार्क्स और ये डेढ़ मार्क्स ऐसा। A thin straight infinity long conducting wire of linear charge densities, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है यार, ये हर बार बोर्ड में पूछा जाता है। ये वाला डेरिवेशन है बच्चा, एंड आई होप डेरिवेशन से अब तक आप लोगों को प्यार हो गया होगा। चलिए ये आज पहला दिन आप देख रहे हैं ब्रह्मास्त्र का, तो आप जो बच्चे बिल्कुल पढ़ते नहीं हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा derivation from chapter one to chapter fourteen वाला वीडियो जरूर देख लेना। तीन घंटे का है, ईयरफोन लगाना, वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड पर सुनोगे तो एटलीस्ट आपके तेईस मार्क्स आसानी से आ जाएंगे। Those who have prepared they know the beauty of this. ये और ये मैंने जो है ये वाला आपको आ, सुबह थियरी की क्लासेस में जब भी आपकी ये वीडियो गई है, क्योंकि बहुत पहले ही मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ बच्चा, केमिस्ट्री के एग्जाम से पहले, इंग्लिश के एग्जाम से पहले ही, है ना, तो आपने इसको आई होप देख रखा होगा, तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ। Answer two K lambda by R. Two small identical electric dipole AB and CD each of dipole moment are kept at an angle 120 degree as shown in the figure. Figure मैं बनाऊंगा। तो दो डाइपोल मोमेंट के बीच का एंगल 120 डिग्री है। चलिए डाइपोल मोमेंट एक ऐसे ले लेते हैं, माइनस क्यू और प्लस क्यू, तो ये ऐसे हो गया। अच्छा, और दूसरा वाला जो डाइपोल मोमेंट है इस डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन कहाँ है? तो डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन है ऐसा, माइनस से प्लस की तरफ। This is this is your P one, correct ना? ठीक है, ए बी लिख दो ना, पी वन लिख देते हैं। <coughs> तो के बीच में एंगल 120 डिग्री बनना चाहिए। तो यहाँ से यहाँ तक तो 90 है ही, ये लगभग 30 हुआ। तो यहाँ से यहाँ तक मतलब कि मैं दूसरे वाले को थोड़ा सा ऐसे ले लेता हूँ, ऐसे, ये माइनस क्यू और ये प्लस क्यू। तो दूसरा वाला जो डाइपोल मेरा जाएगा वो कुछ ऐसा गया कि बीच का जो कोण है माइनस से प्लस की तरफ, गलत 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 गलत, यहाँ मुझे प्लस लेना चाहिए, नहीं नहीं सही था, तो माइनस से प्लस की तरफ गया। इसका डाइपोल ऐसा जा रहा है, इसके डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन ऐसा है कि बीच का जो एंगल है वो 120 डिग्री है, ठीक ना? Okay, as shown in the figure, what is the resultant dipole moment of this combination? Easy, because both are a vector. तो जब भी हम रिजल्टेंट निकालते हैं हम यही फॉर्मूला हर बार लगाते हैं, a square plus b square plus two a b cos theta, where the theta is actually the angle between the two dipole, है ना? तो यहाँ पर एंगल आपका 120 है, डाइपोल मोमेंट दोनों के सेम होंगे और कॉस 120 की वैल्यू माइनस वन बाई टू। जिन बच्चों को नहीं आता ऐसे कॉस 120 बराबर लिखा जाता है कॉस 90 प्लस में 30। I hope you have watched my maths का <coughs> बेसिक क्लास, नहीं देखे हो तो तरीका बता रहा हूँ। तो कॉस 90 प्लस 30 इसका फॉर्मूला ही होता है बच्चा साइन 30 माइनस साइन 30, क्योंकि 90 प्लस थीटा सेकेंड पार्ट में आता है एंड अकॉर्डिंग टू मैथ्स का add sugar to coffee rule, in the second quadrant only the sign will be positive, but here it is cos, that's why there is minus. तो ये 2 से 2 कट जाएगा, इससे ये कट गया, तो आंसर आपका एग्जैक्टली पी के बराबर आ गया। नेक्स्ट में बोलता है if this system is subjected to electric field directly along x axis, so this is the direction of electric field, what will be the magnitude and the direction of the torque acting on this? तो पहले तो इसका और इसका रिजल्टेंट कहाँ है? अगर ये 120 डिग्री पर है तो इसका रिजल्टेंट कितना आएगा? तो इसका जो रिजल्टेंट होगा बच्चा वो एग्जैक्टली ऐसे ही जाएगा। अरे एक ऐसे जा रहा है और एक ऐसे जा रहा है, तो यहाँ पर जाएगा। तो ये वाला जो एंगल है वो बीच में ही होता है हमेशा 60 डिग्री, और यहाँ से यहाँ तक भी आपका 60 डिग्री ही है, राइट? समझ में आया? ठीक है। तो जो टॉर्क का फॉर्मूला होता है वो होता है पी ई साइन थीटा।
मेन चीज थीटा है। अब देखिए ध्यान से, इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ है? इलेक्ट्रिक फील्ड ये रही और नेट डाइपोल मोमेंट ये रहा। आ रहा है कि नहीं समझ में? ओके सर, ठीक है। तो हमको ये देखना है ना बाबू कि डाइपोल, ये डाइपोल मोमेंट है और ये ई है, ये एंगल कितना आया। ये टास्क आपको दें, आनंद आएगा। वैसे चलो थीटा जो है 30 डिग्री या 60 डिग्री, चलो ये टास्क आपको देता हूं और इसका आंसर मैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, सुखदम स्टार्टिंग में ही, क्योंकि आपको हम चैप्टर 1 2 3 then chapter 4 to 7 कर रहे हैं, तो इसका आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में देता हूं, लेकिन आप इसका आंसर पहले कमेंट में दीजिए। पूरा करवा दिया है। What is the angle between P and E? P कौन सा? रिजल्टेंट। दिमाग लगाओ, चलो आ जाओ। 4 point charge capital Q small q capital Q, वो बाय मिस्टेक ई लिखा हुआ है, capital Q small q are placed at the corners of a square. Very easy question, ऐसे बहुत आते हैं question. Resultant electric force on a charge capital Q, मुझे इसके ऊपर फोर्स फाइंड करना है। इसको 1 मानिए, इसको 2 मानिए, इसको 3 मानिए, इसको 4 मानिए, ध्यान से देखना। इस पर इसकी वजह से फोर्स यहाँ लगेगा क्योंकि दोनों पॉजिटिव है, तो ये पॉजिटिव इसको बोलेगा ये भाग यहाँ से। देखिए वो ये इधर जा सकता है या इधर जा सकता है। ये तब होता ना जब दोनों में से एक भी माइनस होता, अट्रैक्टिव फोर्स। बच्चे ना इसमें भी बहुत कंफ्यूज रहते हैं। सिंपल देखिए, जिसके ऊपर फोर्स लगने वाला है, जो लगा रहा है, दोनों का नेचर देखो, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव बोलेगा ए पगला भाग यहाँ से, तो ये बोलेगा जी मालिक, तो ये इधर चला जाएगा, ठीक है। अच्छा उसकी वैल्यू क्या होगी और उसको बोलेंगे क्या, F one two K capital Q small Q, ये दिया हुआ ए, इसको आप एक्स मान लीजिए। फिर इस पे इसकी वजह से फिर ये ऊपर चला जाएगा, ये बोलेगा ए मालिक पॉजिटिव भाग यहाँ से, तो फिर ऊपर चला जाएगा। इसको बोलेंगे F one four K capital Q small Q upon में A square, it is also X, मान लिया हमने। अच्छा इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो रूट टू एक्स हुआ, कैसे? चलो इनका जो रिजल्टेंट है वो एफ डैश मानो, तो ये आपका हुआ एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स का square under root two S. समझ में आया कि नहीं? अभी बताया यार दो वेक्टर के बीच में एंगल 90 डिग्री है तो यही आता है, और बीचों बीच आता है, तो ये बीचों बीच आ गया। अब बचा हुआ ये है, तो ये बोलेगा ए मालिक, ये बोलेगा जी मालिक, पॉजिटिव हो तुम, ये बोलेगा हाँ, तो भागो यहाँ से, मतलब कि ये ये इसको अभी भी ऐसे ही फेंकेगा, तो ये अभी भी ऐसे ही जा रहा है। तो इन दोनों का रिजल्ट ये आया और इसका रिजल्ट यहाँ जाएगा, ये भी इधर है ये भी इधर है, तो कुल मिलाकर के जो आपका नेट फोर्स हुआ एफ नेट, वो आपका F dash plus F one, ये क्या था थ्री, ऐसा।
F dash कितना बच्चा देखो, under root two x, x क्या है तो K capital Q small Q upon में ए स्क्वायर प्लस, इसको ध्यान से देखिए, के क्यू का स्क्वायर अपॉन वाई के क्यू का square, the force between this charges and the distance between them which is under root 2a. That's why root 2a का square is 2a का square, because it is k q1 q2 by r square. R is root 2a. तो ये आया। <coughs> सॉरी बाबू लोग, थोड़ी जुकाम है, सर्दी चल रही है, लेकिन काम करना छोड़ेंगे नहीं, प्यार है बच्चा। सो के क्यू अपॉन में a square bracket root two A sorry root two Q plus A by two, ये आपका आंसर हो गया। डन है, ठीक। Obtain the formula of electric dipole due to point charge. It will be homework right now. Video को पॉज करो और इसे अभी के अभी करके दिखा दो। चलो बच्चा, क्या है आंसर? के क्यू बाई आर। वीडियो में कराया इसलिए हम इसके ऊपर फोकस नहीं कर रहे। नए क्वेश्चन जब आते हैं तो आप देख रहे हैं कि हम आपको किस तरीके से समझा रहे हैं। Show on a plot variation of resistivity of a conductor. Conductor की रेजिस्टिविटी समय के साथ घटती है, तो ये ऐसा हो गया। टेक्स्ट बुक का डायग्राम है चैप्टर नंबर थ्री में। A typical semiconductor as a function of temperature, तो ये बच्चा ऐसा जाता है, resistivity versus temperature for conductor, resistivity versus temperature और सेमीकंडक्टर के अंदर। ये सेमीकंडक्टर में टेम्परेचर बढ़ने के साथ, गलत हो गया बच्चा, ये आपका सेमीकंडक्टर है। सेमीकंडक्टर में टेम्परेचर के साथ घटता है और कंडक्टर में बढ़ता है। आपको ना समझ में आए तो देखो बेसिक समझो कि अगर एक कंडक्टर है जिसमें से करंट बह सकती थी, बट हमने टेम्परेचर बढ़ा दिया, तो सारे जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे वो क्या हो गए बच्चा लोग, डिस्टर्ब हो गए। तो उनकी जो करंट चलाने की कैपेसिटी, कंडक्टिविटी थी, बेकार हो गई। अगर कंडक्टिविटी बेकार हुई तो रेजिस्टिविटी बढ़ गई। तो टेम्परेचर के साथ रेजिस्टिविटी बढ़ रहा है तो this is for conductor, and temperature के साथ रेजिस्टिविटी घट रहा है तो this is for semiconductor. What happens in semiconductor is there are lot of covalent bonds. So when we give some heat और temperature, what happens, covalent bonds gets break, more and more free electrons we get, and because of the free electrons current can easily formed. That's why, that's why bacha in temperature increment, uh, in semiconductor resistivity decreases. It's a good thing, but here in conductor it's a bad thing, resistivity increases, because increment of resistivity leads to the result decrement in the conductivity. आएगा नहीं? ठीक है। <coughs> अब कहता है explain how the resistivity in the case of conductor increases while it decreases in the semiconductor. Semiconductor में मैंने जो कहानी बताई वो बताइए कोवेलेंट बॉन्ड वाला, और कंडक्टर में आप ये बताइए कि रो बराबर M upon N E square tau.
आप क्या लिखेंगे? टेम्परेचर के इंक्रीमेंट के साथ रिलैक्सेशन टाइम डिक्रीज हो जाता है। What is this? Temperature increment. So many times I have explained this, but again एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए, टेम्परेचर बढ़ने के साथ वाइब्रेशन फास्ट हो गया। Feel it because it is wonderful subject. Once you realize that there is a beauty in the concept of feel of physics, you will be in love. आप जीवन में कभी अकेले नहीं हुए। What is this sir? Positive ion and this is the electron. Right now there is a collision. Collision. What happens when you increase the temperature? By putting, by giving some heat to the conductor. Conductor को heat देने से क्या हुआ? ये vibration fast हो गए। So the time actually between this situation, between the positive as well as this, uh, electron decreases. Collision का टक्कर कम हो गया टेम्परेचर देने से, ये कम हुआ, रेजिस्टिविटी बढ़ गई। आपको ऐसे लिखना है स्टेटमेंट में कि according to this formula temperature increases, tau decreases which is relaxation time, and rho increases. But in semiconductor what do you have to write? What happens by giving lot of temperature, जो हमारा n होता है वो बढ़ जाता है। N क्या है? Number of charge carrier. Why it is increasing? Because covalent bonds are breaking down. So more and more bonds are breaking down will give you a lot of electrons or holes. Increases, decreases. आया समझ में? ठीक है, तो एकदम प्योर कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन जो है CBSE ने रखा हुआ है ये। Two charges of equal magnitude are placed at some axis. What will be the work done required to bring a charge capital Q from infinity to the center of the axis? Amazing question from chapter number 2. Two charges of equal magnitude ले लीजिए, are placed some axis. इनके बीच का डिस्टेंस भी नहीं पता, हम 2a मान लेते हैं। What will be the work done required to bring a charge capital Q from infinity, चलो ये infinity है, capital Q charge to a center of the axis. अब इसको यहां से उठा के यहां लाना है। अमेजिंग कॉन्सेप्ट। अगर आपने मेरे लेक्चर्स दबंग बैच के देखे हैं या चाणक्य नीति के देखे हैं बच्चा, या फिर ब्रह्मास्त्र देख रहे हो, तो ये आपके लिए बहुत आसान है आंसर करना। 3 मार्क्स का सवाल है। इन्फिनिटी से किसी भी चार्ज को लेके आते हैं तो इसका फॉर्मूला होता है moving charge bracket V F minus में V I. This way you have to write this formula directly. Moving charge कौन है? Capital Q. Final voltage, तो जब ये कैपिटल क्यू चार्ज यहाँ आ गया तो इस पॉइंट पर फाइनल वोल्टेज क्या है? इसकी वजह से भी है, इसकी वजह से भी है, तो K Q upon A plus K Q upon A, ये आपका फाइनल वोल्टेज हुआ। इनिशियली इनिशियली बच्चा चार्ज पार्टिकल कहाँ था? यहाँ था, इन्फिनिटी पर, राइट। तो इन दोनों की वजह से इन्फिनिटी पर आपका क्या होगा? जीरो होगा। K Q by infinity, because for this it is infinity, for this it is infinity. So at this particular point there is no potential. Got the point? But here there is a potential, distance and distance. तो वी आई जीरो है, तो ये आपका आंसर हो गया two K Q by small a into capital Q. Amazing question बच्चा। इसी में अगर ऐसा आता कि work done required to bring a charge from infinity to centre of the axis via conservative force और बाई कंजर्वेटिव फोर्स, यही आंसर आपका माइनस होता। So for external agency nothing is there, that means they are asking the work done by the external agency, and if something is there that means हाँ conservative forces. An electron, proton and helium is entering in the magnetic field normally. तो एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन को कैसे करते हैं? वन एच वन से, इलेक्ट्रॉन वन एच वन, प्रोटॉन भी वन एच वन, दोनों सेम ही हो गए। अच्छा, वैसे यहाँ माइनस होता है इलेक्ट्रॉन पर, यहाँ माइनस होता है, बट उसको दर्शाते नहीं है। माइनस चार से कोई मतलब साइन होता है खाली, डिफरेंस यही है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का डिफरेंस यही हो जाता है। एंड हीलियम इज, अच्छा मास का भी डिफरेंस होता है। हीलियम, हीलियम आपका हो गया alpha particles which is two H E four. थोड़ा समझना ध्यान से बच्चा। इलेक्ट्रॉन पर चार्ज अगर मैं क्यू लूँ, मास में इसका एम लेता हूँ। प्रोटॉन पर अगर मैं चार्ज लूँ क्यू, तो इसका मास कुछ ज़्यादा होता है। कितना ज़्यादा होता है? देखिए इलेक्ट्रॉन का मास होता है nine point one ten raise to minus thirty one और प्रोटॉन का मास होता है one point six into ten power minus में ट्वेंटी सेवन। अगर मैं प्रोटॉन के मास को इलेक्ट्रॉन के मास से कंपैरिजन करने जाऊं तो मैं यहाँ लिखूंगा माइनस में इकतीस इंटू नाइन पॉइंट वन अपॉन, देखिएगा मैं कर क्या रहा हूँ, मैंने ये मल्टीप्लाई किया ताकि ये मेरा बन जाए एम ई, और ये हुआ सोलह बटे में उन्नीस, सॉरी सोलह बटे में नाइन्टी करके समझ रहा हूँ, ये पॉइंट से पॉइंट को काटा, टेन पावर माइनस सत्ताईस एंड देन माइनस इकतीस, कितना इकतीस में सत्ताईस किया चार into M E. Now what will be the result of the sixteen by ninety? तो सोलह बटे नाइन्टी जीरो पॉइंट समथिंग है, जीरो पॉइंट समथिंग ही आएगा ना, तो इसको मैं जीरो पॉइंट वन समझ लेता हूँ, तो टेन पावर फोर ऑलमोस्ट है या टेन पावर थ्री है।
इसका जो आंसर है वो ऑलमोस्ट टेन पावर थ्री है, because, uh, sixteen by ninety is zero point something, यानी वन अपॉन टेन, यानी टेन पावर थ्री। मतलब मास ऑफ जो प्रोटॉन है वो एक हज़ार गुना ज़्यादा है। ओ हो हो हो, बहुत अच्छा सवाल बन गया ये तो, एक हज़ार गुना ज़्यादा है। तो हम इसको लिखेंगे हज़ार एम, लेकिन चार्ज तो देखो सेम ही होता है, one point six ten raise to minus nineteen. Alpha का जो मास होता है बच्चा वो यहाँ से पता चला टू फोर एम, ये जो होता है ना वो मास देता है, ये चार्ज देता है। ऐसा कहता है तीनों नॉर्मली एंट्री लेते हैं, नॉर्मली मतलब 90 डिग्री का angle. So when electron, proton and neutron सब 90 डिग्री पर घुसते हैं तो सर्कुलर मोशन होता है, नाचने लग जाता है। और लास्ट में कुछ और भी बोला, they all are having the same potential. तो आर बराबर under root two M K upon में Q B, kinetic energy same होगा अगर पोटेंशियल सेम है तो। हाउ सर, हाउस तो जोश बचा लो, Q into V is equal to half M V का स्क्वायर। वर्क का formula in terms of potential and work is also a kinetic energy. So अगर ये सेम है दैट मीन्स ये भी <coughs> सेम है, मतलब ना तो ये बी पे डिपेंड कर रहा ना के पे ना टू पे, तो R is directly proportional to M upon में क्यू। तो if I talk about R electron it is gonna be M upon E और Q. If I talk about R proton it is under root ten, uh, thousand M upon Q. And if I talk about R alpha, so 4m by 2q, 4m बाहर चला जाएगा तो 2 under root m upon Q, ये कट गया। तो under root m upon Q और इलेक्ट्रॉन इसका सेम हो गया। तो इलेक्ट्रॉन और अल्फा सेम होंगे, लेकिन आप इसका देखिए तो ये ज़्यादा है क्योंकि 1000 है ना, टेन रूट टू टाइम्स ज़्यादा हो गया, तो ये लेस होगा कंपैरिजन टू प्रोटॉन के। ये आंसर हुआ। वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके समझना अच्छे से। Electron one H one, proton इतना, अल्फा इतना। Proton almost thousand times of mass of electron से ज़्यादा है। अल्फा का two Q and then four M, right. तो हमने क्या किया, हमने रेडियस का फॉर्मूला लगाया और काइनेटिक एनर्जी क्वेश्चन में सेम हो गई बिकॉज पोटेंशियल सेम बोल रहा है। पोटेंशियल के सेम होने से आपका ये सेम होगा, बाकी चार्ज और मासेस तो उस पर डिपेंड कर ही रहा है। तो R is basically depending on mass as well as charge. अब मास एंड चार्ज इसमें है, इलेक्ट्रॉन में, <coughs> प्रोटॉन में बच्चा थाउजेंड एम अपॉन क्यू है, और अल्फा में यहाँ फोर एम अपॉन क्यू लिखोगे, फोर बाहर जाएगा तो two M upon Q upon two Q, two two cut गया तो ये आ गया, ये कटेगा तो इसके इसके बराबर हो गया ना।
मैंने कुछ गलत किया क्या? ओ गलती पता चल गई बच्चा, रियली सॉरी, कैसे पता चल जाता है। सो, जो मास है वो मास है फोर एम और टू क्यू, तो ये आपका root two times of M upon Q है, तो ये आंसर नहीं लिखेंगे। अब जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे छोटा है, उसके बाद है आपका अल्फा, उसके बाद है आपका प्रोटॉन, ये आंसर हुआ। आया समझ में? क्योंकि ये रूट टू टाइम्स ही है, ये देखिए ये टेन रूट टू टाइम्स है। चलो और देखो, सेक्शन डी आपके केस स्टडी क्वेश्चन आते हैं बच्चा, तो आपके सामने यहाँ पर सवाल है। केस स्टडी में आपको क्या करना होता है, पहले पूरा स्टडी कर लीजिए। इसमें हमें जनरली ड्रिफ्ट स्पीड की जो कहानी दिख रही है मुझे साफ साफ जे बराबर एन ई वी डी वाली, तो एक बार पूरा गो थ्रू करना होता है। आपको पता होना चाहिए कि ड्रिफ्ट स्पीड, करंट डेंसिटी, <clears throat> फिर वो सिग्मा यानी कि कंडक्टिविटी का रिलेशन, रेजिस्टिविटी का रिलेशन, ये सब हमें पता होना चाहिए। तो आप उसको गो थ्रू जरूर करें। अब इसके सवाल देखिए, मैं आपको सिर्फ हिंट दूंगा, इसके सवाल आप खुद बनाओ बिकॉज ये आपको मैंने कराया है टॉपिक। क्वेश्चन जितना सेल्फ प्रैक्टिस करोगे उतना बेहतर होगा। What is the current flowing through a conductor if 1 million electrons are crossing in 1 millisecond through a cross section of it? Apply the formula I is equal to Q by T, N E by T. Millisecond 10 power minus 3 N, million 10 power 6, 1.6 10 to minus 19. Do this बच्चा, एंड जो बच्चा सच्चा विद्यार्थी है, जो बाबा एसएसपी से जुड़ा हुआ है, वो इसका आंसर जरूर देगा। SI unit of electric current is, नहीं बता सकता, दो इसका answer Q by T coulomb per second. A steady current flows in a metallic conductor of non-uniform cross section. Which of this quantity is constant along the conductor? Conductor में से, मतलब कि कंडक्टर अभी आप देख रहे हैं ना, ऐसा ऐसा है, उसमें क्या चीज जो होता है एरिया पे डिपेंड नहीं करता यार, क्योंकि ये ऐसा बनाया हुआ है, एरिया डिफरेंट है। अब जे का फॉर्मूला देखो, एन ई वी डी, जे बराबर क्या होता है, आई अपॉन ए, डिपेंड करेगा एरिया पे। करंट डेंसिटी, ड्रिफ्ट स्पीड भी डिपेंड करेगा, तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी डिपेंड करता है, करंट डेंसिटी भी डिपेंड करता है। अब आपके पास पड़ा सिर्फ करंट और इलेक्ट्रिक फील्ड। सोचिए, दीजिए इसका जवाब, करंट और इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना बच्चा, जिसका सीधा संबंध किसके साथ होता है, बैटरी के प्लस और बैटरी के माइनस के साथ।
करंट का जो फॉर्मूला होता है ना, उसमें भी बच्चा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बहुत मैटर करते हैं, और अगर ऐसे हैं तो यूनिफॉर्म करंट तो हो नहीं सकता ना, क्योंकि कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ है, कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ है, तो डिपेंड किस बात पर करेगा, आए कि नहीं समझ में? तो इस हिसाब से करंट डिपेंड नहीं करता है, करंट जो है बच्चा डिपेंड करता है। ये भी आंसर नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो बचता है सिर्फ कौन, इलेक्ट्रिक फील्ड। बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव की वजह से ये सट्ट करके आ जाता है बच्चा, तो ये डिपेंड नहीं करता। A constant current I is flowing, uh, along the length of a conductor, variable cross section is shown in the figure. The quantity which doesn't depend on upon the area of cross section. चलिए ये भी मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया, इसका भी आंसर आप दीजिए। When a current of 40 ampere flows through a conductor of area, तो ये आपका करंट दिया है, ये आपका एरिया है, करंट डेंसिटी J बराबर होता है बच्चा I upon A। सर ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं क्या? आधे ज़्यादा बच्चों को ये भी नहीं आता है क्योंकि वो रट के जाते हैं physics, तो पता होता है तो फिर आसान लगता है पेपर, समझ गए? हाँ, आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमने यहाँ सॉल्यूशन डाल दिया ताकि आपको समझ में आए, खाली केस स्टडी का डाला है मैंने, ठीक। तो दूसरा वाला जो केस स्टडी है बच्चा, ये मैं आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूँ, स्लाइड आप लोग डाउनलोड करिए TELEGRAM पहले मैंने पहले बताया वहीं से, और इसको खुद बनाइए, स्वयं बनाइए। कुछ क्वेश्चंस बच्चा आपको खुद करने हैं। मैं वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमेशा ये बार-बार कहता हूँ, खुद भी कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, जब आप कॉन्सेप्ट को सीखें तो आपको बहुत मजा आएगा। सिर्फ क्वेश्चन करेंगे तो भी प्रॉब्लम होगा, सिर्फ कॉन्सेप्ट करेंगे तो भी प्रॉब्लम आएगा। इसलिए कुछ क्वेश्चन जो होमवर्क दे रहा हूँ वो खुद करें, इस टॉपिक को रीड करें और इसका आंसर देख के हमें कमेंट सेक्शन में बताएँ। सॉल्यूशन डाल दिया मैंने ताकि आपको समझ में आए। अब 5 मार्क्स का सवाल, आइए। Derive the expression of electric field due to dipole on its equator. Also write the case when a point on the axis is much greater than the dipole length. किया हुआ है ना हमने, थ्योरी वाले क्लास में ही कर लिया, तो हिंट बता रहा हूँ सिर्फ, डेरिवेशंस आपको खुद ही करने चाहिए। अगर ये पॉजिटिव लोगे, ये आप नेगेटिव लोगे, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ गई, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ गई, ये एंगल थीटा, इधर क्या आता है बच्चा, ई कॉस थीटा, और इस, इसका भी देखिए ये आपका थीटा है तो ये भी आपका क्या है, थीटा है, यानी ये भी क्या हो गया कॉस थीटा, ये आपका ई साइन थीटा और ये आपका ई साइन थीटा, बराबर। ब्रह्मास्त्र के क्लास के अंदर ही कराया है तो थियरी पर मैं बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, बिकॉज एक ही चीज़ को तीन चार बार लिखा हूँ तो कोई मतलब नहीं है। आइए इस प्रश्न का उत्तर आपको देते हैं, अच्छा सवाल है।
ये बाय मिस्टेक है बच्चा, इसको अवॉइड कर देते हैं, कारण इसमें एक ए सेक्शन भी है वो नहीं लिया है हमने, तो इसे आप नहीं करें। हाँ, इस क्वेश्चन पर आइए। Two point charges Q and minus Q are located at point zero zero minus A and zero zero A. <coughs> तो देखो डायग्राम से समझते हैं। दो पॉइंट चार्ज है, एक आपका प्लस क्यू है और एक आपका माइनस क्यू है। प्लस क्यू जो है ना वो माइन-, जीरो जीरो माइनस ए पर है। अगर मैं इसको ओरिजिन मानूँ जीरो जीरो जीरो, तो ये हुआ आपका प्लस क्यू, ये जीरो जीरो माइनस ए पर है, माइनस ए मतलब इस तरफ, और ये आपका माइनस है zero zero and then A, बराबर, ठीक है। चलिए, find the electrostatic potential at zero zero Z and X Y comma zero. All right, तो हमें निकालना है electrostatic potential at zero zero Z. Zero zero Z, Z axis कहाँ होगा? अगर ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो जीरो जीरो जेड मतलब कि परपेंडिकुलर यहाँ कहीं पर आया समझ में? और परपेंडिकुलर को मैं ऐसे दर्शा रहा हूँ, बट ये है रियल में ऐसे बाहर की तरफ, यहाँ से जेड डायरेक्शन मतलब मान लो कि ये पॉइंट है, तो इस पॉइंट पर जो कि यहाँ है, इस पॉइंट पर यहाँ पर प्लस की वजह से भी मिलेगा, माइनस की वजह से भी मिलेगा। ध्यान देना, ये डिस्टेंस आपका ए है, बोर्ड से बाहर निकलने वाला पॉइंट इधर चाहिए मेरे को, तो ये डिस्टेंस कितना हुआ? अगर ये z है और ये a है, z कौन है? ये, ये आपका z है, ये आपका क्या है बच्चा? Z है। तो यहाँ पर जो है ना आपका क्या है, P पॉइंट है, तो ये इस चार्ज से कितने डिस्टेंस पर है भाई? अगर मैं इसको ऐसे ऐसे दिखाऊं, सिर्फ थोड़ी देर के लिए ऐसे दिखाऊं, तो ये डिस्टेंस क्या हुआ? This is A, this is Z, तो बच्चा ये डिस्टेंस हुआ कितना आपका? Under root of Z square plus A square. वैसे ही इसके वजह से भी कितना हुआ? अंडर रूट में Z square plus A square. ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज जेड एक्सिस और इसके बीच में एंगल 90 डिग्री है, प्लेन पर है दोनों। हाँ, सोचो वोल्टेज हुआ वो जाएगा K Q upon Z square plus A square plus K minus Q upon Z square plus में ए स्क्वायर। पूरी दादा का मालिक, ये तो कट गया ना जी, तो वोल्टेज हुआ कितना हो जाएगा बाबू? जीरो हो जाएगा। बुझाया? ठीक है। दूसरा बोलता है एक्स वाई कॉमा जीरो। अब एक्स और वाई की वैल्यू क्या है हमको नहीं पता है, लेकिन एक्स वाई कॉमा जीरो तो x की कुछ वैल्यू हो सकती है, y की कुछ वैल्यू हो सकती है। अब हमको निकालना पड़ेगा वोल्टेज, ठीक है। x y कॉमा ज़ीरो कहाँ होगा देखिए। चलिए बच्चा, आपका समय बचे इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको <clears throat> ऑलरेडी एक स्टेप कर दिया डायग्राम बना करके। देखिए अभी बोला एक्स वाई और ज़ीरो पर, तो एक्स वाई ज़ीरो यहाँ कहीं होगा, ये एक्स ये वाई, जेड है ही नहीं क्योंकि ये प्लेन ही आपका एक्स वाई जेड तो इधर बाहर की तरफ है। तो अब पॉजिटिव की वजह से ये डिस्टेंस पॉजिटिव चार्ज से के क्यू बाई आर लिखते हैं, तो ये आर है आपका, ये आपका ए था, ये आपका ए है, सॉरी ये आपका ए है, ये आपका एक्स है और ये आपका ए है। तो ए प्लस एक्स का whole square plus Y square, which is the value of this. Why? Because we write ना वी बराबर के क्यू बाई आर, वो लिखा। फिर आपका हो गया माइनस में के क्यू अपॉन में सेम। अब नीचे वाले को सॉल्व तो कर ही नहीं सकते हैं, वो एज इट इज लिख कर को आपको छोड़ना होगा। माइनस क्यू से यहाँ तक की दूरी निकालने के लिए मैंने ये डिस्टेंस निकाला, ये डिस्टेंस है मेरा ए माइनस में एक्स और वाई, रख दो, गेट द आंसर। पर अब इसके बाद आपको सॉल्व नहीं करना है क्योंकि यहाँ कोई कंडीशन नहीं बताया कि, अ, x greater greater than A, otherwise we could have taken a zero, ले, जीरो भी ले सकते थे, बट वो दिया नहीं है। ठीक है, आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लेकिन एक और यहाँ सवाल है, आई गेस सी, हाँ सी को देख लो। How would you answer, how would your answer change if the path of the test charge between the same points is not along the x-axis but along any other random path? Justify your answer in each case. पहले वाले केस में और दूसरे वाले केस में आपको बताना है कि जो टेस्ट चार्ज है, मतलब जिस, जिसके ऊपर हम फोर्स, अ, पोटेंशियल फाइंड कर रहे हैं, क्या वो आंसर चेंज होगा? आप देखिए इसका आंसर कैसे कर सकते हैं। तो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था पोटेंशियल एनर्जी का कहानी, पहले एकदम स्टार्टिंग में चैप्टर में जब भी पढ़ाता हूँ पोटेंशियल कैपेसिटेंस तभी बता देता हूँ आपको कि जब भी हम टेस्ट चार्ज को मूव करते हैं ना, याद करिए टेस्ट चार्ज को मूव कर रहे हैं किस में, कंजर्वेटिव फोर्स में, कि इलेक्ट्रिक फील्ड कंजर्वेटिव फोर्स या फील्ड होता है। तो कंजर्वेटिव पाथ के अंदर कभी भी ना जब टेस्ट चार्ज को चलाते हैं तो वो डिपेंड ही नहीं करता वर्क डन, और वर्क डन बेसिकली रिलेट करता है पोटेंशियल को। तो whatever the path of the test charge, it never depends on the path, but it always depends on the initial and final point. समझ में आया? जैसे इस पेन को मैं यहाँ से उठा के यहाँ इस हाइट पे ले जाना चाहता हूँ, तो एक स्टूडेंट आया, सर मैं ऐसे लेके यहाँ तक लाया, एक स्टूडेंट सर ऐसे, एक स्टूडेंट ऐसे। Whatever the path A B C, initial और फाइनल के बीच का गैप मैटर्स। तो हम क्या लिखेंगे, पाथ से ये फ्री है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
So derive an expression for the capacitance, you have to do it बच्चा। और ये जो सवाल है आपके NCERT टेक्स्ट बुक का है, फटाफट इसको एज अ होमवर्क लीजिए। ये आपके सीरीज़ में है, इसके साथ ये पैरेलल है, उसके बाद वापस सीरीज़ है, निकाल करके आंसर लाओ और चार्ज फाइंड करो। आप वीडियो लेक्चर्स देख रहे हो, आपने वीडियोस देखे ही हैं बच्चा। NCERT का पूरा एग्जाम्पल प्लस पूरा एक्सरसाइज का सॉल्यूशन आपके इस चैनल पर मौजूद है, आपको सिर्फ प्लेलिस्ट देखने की जरूरत है। So this question I have taken from text book, जरूर करें इसे, ठीक। तो ये था पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर और तीसरा चैप्टर का खास खास क्वेश्चन, इस लेवल का क्वेश्चन। बहुत लोग आपको ये भी कहेंगे कि ऐसा ही पेपर होगा, बस ये करके जाओ। कभी इस ट्रैप में मत पड़ना, बस ये करके जाओ कभी नहीं। हाँ, थियोरी पढ़ के जाओ, डेरिवेशन पढ़ के जाओ और ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो तो ऐसे सवाल आएंगे तो आप कर जाओगे। सिर्फ ये पढ़ के जाना गलत बात है। आई होप बच्चा you are liking this channel. अगर आप नए हैं तो be a part of this beautiful family. बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for watching this video and you can download this notes from Telegram. Already more than 70,000 students are there in Telegram बच्चा। So go there, the description box I have already shared the link. Bye bye, thank you so much and second part जरूर देखिएगा। Take care, love you all, जय हिंद।